गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं डॉक्टर लक्ष्मी तिवारी, Hindi विभाग, इंटर प्रभाग, Marwari College, Ranchi. बच्चों, आज मैं आप लोगों को इलेक्टिव Hindi के बारे में बताऊंगी। या, यानी इलेक्टिव Hindi में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है क्लास ट्वेल्थ में। तो क्लास ट्वेल्थ में इलेक्टिव Hindi, जिसको कि हम लोग ऐच्छिक विषय बोलेंगे, ऐच्छिक भाषा Hindi में कहें तो, उसमें हम लोगों को पढ़ना है दो भाग में। उसका पूरा जो पाठ्यक्रम है उसका दो भाग है। पहला भाग में हम लोग को पढ़ना है अपठित गद्यांश, पद्यांश, रचनात्मक तथा व्यवहारिक लेखन। और दूसरा भाग में हमारा जो पाठ्य पुस्तक है, जो हमारा किताब है, अंतरा भाग दो और अंतराल भाग दो, ये दोनों को पढ़ना है। तो भाग एक में जो हम अभी बताए आप लोगों को, अपठित गद्यांश और पद्यांश, उसको तो पढ़ना ही है, वो हमारा पैराग्राफ दिया हुआ रहेगा और उससे पढ़ करके उसी से क्वेश्चन आंसर करना है, जैसा कि आप लोग भी जानते हैं। और दूसरा है रचनात्मक तथा व्यवहारिक लेखन। तो बच्चों, रचनात्मक तथा व्यवहारिक लेखन में भी कई पार्ट हैं, कई भाग हैं। निबंध लेखन, पत्र लेखन, व्यवहारिक लेखन, सृजनात्मक लेखन, ये सारा चीज हमारा रचनात्मक तथा व्यवहारिक लेखन में आया। और दूसरा जो भाग दो है वो हम जैसा अभी बताए कि अंतरा और अंतराल भाग दो जो हमारा पाठ्य पुस्तक है उसको पढ़ना है। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे सृजनात्मक लेखन। सृजनात्मक लेखन में हम लोगों को एक लेखन पढ़ना है जिसे कि हम लोग कहते हैं फिचर लेखन। तो पहले हम लोग जानें कि फिचर लेखन है क्या, फिचर लेखन का अर्थ होता क्या है। तो बच्चे, फिचर लेखन का अर्थ है मनोरंजनपूर्ण समाचार, यानी वैसा समाचार जो मनोरंजनपूर्ण हो, मनोरंजन से भरा हुआ हो। ऐसा नहीं कि केवल उसमें मनोरंजन ही हो, इसके साथ ही साथ इसमें और भी सूचना भी रहता है। तो फीचर में मनोरंजन का स्थान पहला है तथा समाचार और सूचना का दूसरा। परंतु ये दोनों फीचर के अनिवार्य अंग हैं। न तो मनोरंजक प्रस्तुति के बिना कोई भी समाचार फीचर हो सकता है और न किसी सूचनात्मक आग्रह के बिना कोई भी लेख फीचर हो सकता है। तो फीचर जो शब्द है हमारा, वो एक अंग्रेज़ी भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ है नाक नक्श या चेहरा। नाक नक्श या चेहरा। जब कोई लेखक किसी सूचना या समाचार को इसे सजीव और रोचक ढंग से प्रस्तुत करता है कि उसका चेहरा पूरी तरह उभर आए, तब उसे हम लोग फीचर कहेंगे। इसमें कथा शैली यानी कथा करने का जो तरीका हुआ, पात्र योजना, मार्मिकता तथा शैली की रोचकता की विशेष भूमिका होती है। इस तरह से फीचर लेखन की शैली अलग प्रकार की, अलग अंदाज लिए हुए होती है। उसका आरंभ कलात्मक, उत्सुकतापूर्ण और आकर्षक होता है। यानी जब फीचर, हम लोग फीचर लेख जब लिखना शुरू करते हैं तो उसका जो शुरुआत होता है वो कलात्मक। जब बच्चों जैसा कि पहले हम बताए कि यह लेख सृजनात्मक है तो इसमें कलात्मकता और उत्सुकतापूर्ण, यानी पढ़ने के साथ ऐसी उत्सुकता जगे कि और आगे क्या है, आगे क्या है, आगे पढ़ने की उत्सुकता मन में हमेशा बढ़ती रहे और उसके साथ ही साथ आकर्षक हो। इतना ही नहीं, अंत में भविष्य की संभावनाओं पर प्रकाश भी डाला जाता है और फीचर लेखक के निजी मत भी इसमें महत्वपूर्ण होते हैं।
तो हम लोग यह कह सकते हैं कि फीचर एक सुव्यवस्थित, सृजनात्मक और आत्मनिष्ठ लेखन है, यानी अपने से लिखा हुआ, जिसका कि उद्देश्य होता है या जिसका लक्ष्य ऐसा हो जो पढ़े, यानी जो पाठक हो, उसको ज्ञानवर्धन हो और मनोरंजन भी हो। तो फीचर हमारा ऐसा लेख है जो एक सुव्यवस्थित है, सृजनात्मक और आत्मनिष्ठ लेखन है और इसका लक्ष्य पाठकों का ज्ञानवर्धन और मनोरंजन करना होता है। तो बच्चे, आपको अभी तक ये समझ में आ गई होगी कि फीचर में क्या होता है। तो फीचर में अंत में कुछ जो अभी हम बताएँ कि कुछ उद्देश्य भी होता है, यानी भविष्य की संभावनाओं पर भी प्रकाश डाला जाता है। इस तरह हमारे बहुत एग्ज़ाम्पल हैं, जैसे गुम होता बचपन, बस्ते का बढ़ता बोझ, मार गई महँगाई, बिन पानी सब सून, वगैरह वगैरह। तो जैसा या जैसा कि पहला एग्जाम्पल हम बताएँ अब लोगों को, गुम होता बचपन। तो अभी का जो बचपन है वो पहले जैसा नहीं रहा, वो बचपना छिनता जा रहा है। उस पर विचार करें हम लोग। तो बच्चे, आज हम लोग एग्जाम्पल को यहीं तक छोड़ देते हैं और बाकी हम लोग दूसरे क्लास में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।